चाहे तो चेन्नई सुपर किंग्स ने अपने खिलाड़ियों को कह दिया है कि जी पहले से ही तैयार हो जाओ, और या तो फिर Hardik पांड्या की रिप्लेसमेंट के लिए सारे खिलाड़ी तैयार हो रहे हैं। जी हाँ, पहले शिवम दुबे को हम देख रहे थे लगातार, रोहित उन पर फोकस कर रहे थे, और अब Lord Shardul Thakur ने Ranji Trophy में अपनी मेडन सेंचुरी लगा करके सबको ऐलान कर दिया कि वो Hardik पांड्या टेस्ट खेलने में ज्यादा इंटरेस्टेड नहीं है ना, आपको एक पेसर चाहिए जो बैटिंग भी कर सकता है, मैं हूं ना। इंडिया में जरूरत नहीं तो बाहर जरूरत तो पड़ती है। टेस्ट क्रिकेट हम देखते हैं उनको, टेस्ट क्रिकेट में लॉर्ड्स की वो पारी याद कीजिए जब हाफ सेंचुरी आई थी, ग्यारह टेस्ट क्रिकेट खेली उन्होंने, चार I guess half century है उनकी, चौवालीस विकेट उनके पास है। तो कुल मिलाकर टेस्ट क्रिकेट में आप Hardik को ज्यादा मिस नहीं करोगे क्योंकि वैसे भी वो खेलना नहीं चाहते हैं। और Shardul Thakur तो Lord Shardul Thakur हैं। आज रणजी में जब मुंबई और तमिलनाडु खेल रहे थे तो मुंबई की स्थिति काफी खराब थी, कुछ छह सात विकेट गिर गई थी सवा सौ रन पर, लेकिन फिर आते और मुंबई का मतलब कुछ समझ में नहीं आ रहा, मुंबई ऐसा लग रहा है ना प्रैंकस्टर हो गई है। पिछली बार जब क्वार्टर फाइनल्स खेल रहे थे तब उनके कोटियान और देशपांडे जो कि दोनों दसवें और ग्यारहवें नंबर पर आते हैं, सेंचुरी लगा दी। आज Shardul Thakur ने नौवें नंबर पर आकर सेंचुरी लगा दी, तो नाइन्थ, टेंथ और इलेवेंथ, नौ, दस, ग्यारहवें बंदे के प्लेयर्स आकर के तीनों ने सेंचुरी लगा दी है दो मैचेस में। और कोटियान तो आज अभी भी खेल रहे हैं, तुषार देशपांडे भी not out हैं, तो यहां लॉर्ड ने लगाकर सेंचुरी चले गए। और ये सारे जो हैं, सारे तो नहीं खैर दो, तुषार देशपांडे और शार्दुल दोनों सीएसके में भी हैं। अब देखना यह है कि ये जो सीएसके की तैयारी चल रही है, ये तैयारी कहां तक जाती है, क्योंकि देखिए डेविन कॉनवे इंजर्ड हो गए हैं, अब वो खेलेंगे नहीं खेलेंगे ये जैसे जैसे IPL करीब आएगा पता चल जाएगा, लेकिन डेविन कॉनवे की जगह पर हो सकता है आपको रचिन रविंद्रा दिखें। उसके बाद दूसरी तरफ समीर रिजवी तैयार हो रहे हैं, तीन सौ रन अभी मार दिए थे उन्होंने सीके नायडू ट्रॉफी में। फिर उससे पहले हमने यूपी टी ट्वेंटी में देखा था कि वहां पर सबसे तेज शतक, सबसे ज्यादा सिक्सेस, वो लगातार रन बरसा रहे हैं। अजिंक्य रहाणे चल नहीं रहे हैं तो हो सकता है अजिंक्य को रिप्लेस कर दें समीर रिजवी, यहाँ Shardul Thakur फॉर्म में आ गए हैं दोबारा से। फिर उसके बाद वो बंदा जिसको पिछले साल तक M S Dhoni as an impact player use करते थे, तुषार देशपांडे लास्ट में आते थे, गेंदबाजी करते, विकेट लेते थे, काफी टाइम पर्पल कैप पे होल्डर भी रहे थे उस सीरीज, उस टूर्नामेंट में, और अब सेंचुरी भी लगा दी और अभी खेल भी रहे हैं। मतलब पता नहीं ये वाला इनिंग कहां तक जाए, कितना रन स्कोर करेंगे, बट अभी खेल भी रहे हैं और कोटियान भी खेल रहे हैं। खैर तो मुंबई की जो टीम है वो काफी अच्छी दिख रही है, लेकिन Shardul Thakur का जो कमाल था वो हमने पहले भी देखा है और वो हमें आज फिर से देखने को मिल गया। तो अब देखना यह है और सवाल यह है कि क्या सीएसके के जो खिलाड़ी हैं, पहले तो मुंबई कि भाई कितनी लंबी लीड देगी, क्या तमिलनाडु कुछ वापस कर पाएंगे, साई साई किशोर जो है वो कुछ मेहनत कर रहे हैं, अपनी टीम को लेकर के मेहनत कर रहे हैं, लेकिन क्या वो इतनी मेहनत कर पाएंगे कि मुंबई के खिलाफ आप रोक दे रोक दो और दूसरे इनिंग में आकर बड़ा स्कोर कर दो, और नहीं तो फिर मुंबई यहां से फाइनल में जा रही है। और अगर यहां हो जाता है काम तो फिर उसके बाद चेन्नई के लिए शार्दुल हो गए, समीर रिजवी हो गए और उधर रचिन रविंद्रा हो गए, ये जो सब आ रहे हैं दोबारा से खेलने के लिए। ये देखिए रचिन पहली बार खेलेंगे सीएसके, आपको समीर रिजवी पहली बार खेलेंगे, शार्दुल अब इस बार ज्वाइन कर रहे हैं दोबारा से। तो चलिए देखते हैं कि एम एस धोनी के साथ आकर के ये जो कुछ खिलाड़ी हैं ये किस तरह से चेन्नई सुपर किंग को बनाते हैं। क्या एक बार फिर इन खिलाड़ियों के साथ सीएसके विन वाला अपना नंबर बढ़ाएगा और रोहित शर्मा के साथ जो फाइव फाइव शेयर हो रहा था वो सिक्स हो जाएगा या नहीं, सीएसके की परफॉर्मेंस कैसी रहती है, खैर देखते हैं, लेट्स सी, ये सारी चीजें तो वक्त के साथ पता चलेगी। लेकिन Lord Shardul Thakur की परफॉर्मेंस आपने कितनी एंजॉय करी मुझे जरूर बताओ, और क्या इन खिलाड़ियों के साथ आपको लगता है सीएसके बहुत स्ट्रांग हो गई है? What do you think? Do let me know in the comment section, and till then keep watching, keep supporting. Thank you.